Hello friend, welcome to the channel. आपने इस वीडियो पे क्लिक किया उसके लिए मैं आपको thanks बोलूँगा। इस वीडियो में आपको बताऊंगा पचास से साठ हज़ार की रेंज में वो कौन से लैपटॉप है जो आप बाय कर सकते हो। इससे पहले भी हमने लैपटॉप के ऊपर दो वीडियो बनाई है और दोनों वीडियो को आपने काफ़ी पसंद किया, काफ़ी आपने सपोर्ट किया, काफ़ी अच्छे आपके हमें कमेंट मिले, तो उसके लिए भी मैं आपको thanks बोलना चाहूँगा, क्योंकि आपके कमेंट से भी हमें काफ़ी सारी चीज़ें समझ में आती है और हमें भी हेल्प होती है अपने कंटेंट को इम्प्रूव करने की। इस वीडियो में मैं लगभग हर एक कंपनी के लैपटॉप आपको बताने वाला हूँ, जो आपको पसंद है आप अपने अकॉर्डिंग उस कंपनी का लैपटॉप बाय कर सकते हो। पचास से साठ हज़ार का जो बजट है, यहाँ से आपको जो हाई परफॉर्मेंस लैपटॉप मिलने स्टार्ट हो जाते हैं, जिनसे आप जो है गेमिंग, वीडियो एडिटिंग जैसी टास्क को भी काफ़ी आसानी से कर सकते हो। बहुत हाई गेमिंग नहीं कर सकते हो, बट आप टेन एटी पी गेमिंग और एच डी वीडियो एडिटिंग आप आसानी से कर सकते हो। प्रीमियर प्रो जैसे सॉफ्टवेयर आपको चलाना है तो आप काफ़ी आसानी से इन लैपटॉप में चला सकते हो। इसके अलावा भी जिन्हें बिजनेस प्रोडक्टिविटी के लिए लैपटॉप लेना है, आप स्टूडेंट हो, प्रोग्रामिंग वगैरह आपको करनी है, वेबसाइट डिजाइनिंग आपको करनी है, फोटोशॉप आपको चलाना है, या फिर आपको पर्सनल यूज़ के लिए भी लैपटॉप लेना है, तो don't worry, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कौन सा लैपटॉप गेमिंग या वीडियो एडिटिंग के लिए बेस्ट है और कौन सा लैपटॉप जो है बिजनेस प्रोडक्टिविटी के लिए आप बाय कर सकते हो। तो कुछ बातें आपको यहाँ पर ध्यान रखनी है। अगर आप एक लैपटॉप बाय करो पचास से साठ हज़ार रुपये में, आप चाहो तो ऑफलाइन भी बाय कर सकते हो। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है जो प्रोसेसर है वो आपका आई फाइव से नीचे नहीं होना चाहिए अगर आप इंटेल में जा रहे हो, और अगर आप जो राइजन में जा रहे हो तो आपका राइजन फाइव से नीचे नहीं होना चाहिए। इंटेल में आपको टेन, इलेवन, ट्वेल्व जनरेशन के ऑप्शन मिल जाएंगे और राइजन के अंदर भी आपको जो है फोर या फिफ्थ जनरेशन का ऑप्शन मिल जाएगा। रैम आपको आठ जी बी मिनिमम या सोलह जी बी तक भी आप जा सकते हो, ये ऑप्शन आपको मिल जाएंगे। स्टोरेज की अगर बात करें तो पाँच सौ बारह से ऊपर ही आपको मिल जाएगा, मिनिमम आपको पाँच सौ बारह यहाँ पर मिल जाएगा। ग्राफिक कार्ड की बात करें तो चार जी बी का ग्राफिक कार्ड आपको मिनिमम यहाँ पर मिल जाएगा। और डिस्प्ले की बात करें तो एच डी डिस्प्ले मिल जाएगी आपको, एंटी ग्लेयर डिस्प्ले मिल जाएगी, और कुछ ऐसे लैपटॉप भी है जहाँ पे आपको टू के डिस्प्ले भी मिल जाएगी। बट वेरी करता है आप किस टाइप के लिए लैपटॉप ले रहे हो। अगर आप बिजनेस प्रोडक्टिविटी के लिए लैपटॉप ले रहे हो तो वहाँ पर आपको जो है प्रोसेसर अच्छा मिलेगा और आपको जो है ग्राफिक कार्ड वहाँ पे इंटीग्रेटेड मिलेगा। तो उस कंडीशन में आपको हो सकता है डिस्प्ले अच्छी मिले। बट जहाँ पर आप गेमिंग के लिए लैपटॉप लेने की सोच रहे हो तो वहाँ पर आपको जो है डेडिकेटेड ग्राफिक कार्ड मिलेगा और एच डी डिस्प्ले आपको वहाँ पर मिल जाएगी। तो ये कुछ बेसिक चीज़ें हैं जो आपको ध्यान रखनी है जब आप लैपटॉप बाय कर रहे हो, चाहे आप ऑनलाइन करो चाहे ऑफलाइन करो। तो यहाँ पर मैं आपको ईजी कर देता हूँ, जितनी भी कंपनी है वो सारी कंपनी के लैपटॉप मैंने निकाल के रखे हैं। आपको मैं बता देता हूँ कौन सी कंपनी के अंदर कौन सा मॉडल है, क्या उसके अंदर कॉन्फ़िगरेशन, तो फटाफट से लैपटॉप को देख लेते हैं। इस वीडियो का ये पर्पज़ है कि आपको ये पता चले कि अभी मार्केट के अंदर वो कौन कौन से लैपटॉप है जो आप बाय कर सकते हो। आपको जो भी कंपनी पसंद है आप उस कंपनी के अकॉर्डिंग देख सकते हो। तो यहाँ पर आपका ये बेनिफिट हो जाएगा कि आपको रिसर्च नहीं करनी पड़ेगी। जितनी भी कंपनी है सभी कंपनी के यहाँ पर हमने लैपटॉप निकाल के रखे हैं। तो इनमें से जो भी लैपटॉप आपको पसंद आता है आपको डिटेल में बहुत सारी वीडियो मिल जाएगी यूट्यूब के ऊपर भी, एक बार डिटेल में देख लेना, then उसके बाद जो है फाइनल करना कि ये लैपटॉप बाय करना है या नहीं करना।
तो सबसे पहले बात करते हैं आसूस के लैपटॉप की। तो आसूस में आपको जो है टोटल तीन लैपटॉप है जो पचास से साठ हज़ार के बीच में मिल जाते हैं। सबसे पहला है आसूस का टफ एफ फिफ्टी, सेकंड है आसूस का VivoBook K fifty OLED and third laptop हमारा आसूस का ZenBook thirteen OLED. तो ये तीन लैपटॉप है जो आप बाय कर सकते हो। तीनों में क्या डिफरेंस है वो मैं आपको बता देता हूँ, बाकी डिटेल आपको डिस्प्ले पे मेंशन हो रही है, आप देख सकते हो। सबसे पहला जो लैपटॉप है एफ फिफ्टी, ये है गेमिंग पर्पज़ के लिए। अगर आपको गेमिंग के लिए लेना है तो ये लैपटॉप बेस्ट है। इसमें आपको ग्राफिक कार्ड भी मिल जाएगा, आई फाइव टेन जनरेशन है, वन फोर्टी फोर का यहाँ पर रिफ्रेश रेट भी है, आर जी बी कीबोर्ड भी मिल जाएगा, WiFi six, Bluetooth five point two मिल जाएगा, डी टी एस ऑडियो का भी यहाँ पर सपोर्ट है, ट्वेल्व our की यहाँ पर बैटरी है। पचास से साठ हज़ार के बीच में इसमें दो तीन वेरिएशन है, तो वो सारे लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, आप देख लेना। तो ये गेमिंग पर्पज़ के लिए, अगर आपको गेमिंग वीडियो एडिटिंग करनी है तो ये लैपटॉप आप ले सकते हो। तो बाकी के जो दो लैपटॉप है Asus VivoBook K fifteen और थर्टीन ओलेड, इन दोनों को आप ले सकते हो एज अ प्रोडक्टिविटी वर्क के लिए। आप स्टूडेंट हो ले सकते हो, ऑफिस टास्क के लिए ले सकते हो, या फिर पर्सनल यूज़ के लिए इनको ले सकते हो। ये अराउंड आपके साठ हज़ार के प्राइस के आसपास के आएंगे, क्योंकि ये दोनों जो लैपटॉप है इंटेल इलेवन जनरेशन के प्रोसेसर के साथ आते हैं। इनके अंदर आपको इंटेल का Iris X T graphic card भी मिल जाएगा और साथ में इनकी जो बेस्ट पॉइंट है वो है इनका डिस्प्ले। तो ओलेड डिस्प्ले के साथ आते हैं, छह सौ निट्स की ब्राइटनेस है के फिफ्टी में और फाइव फिफ्टी निट्स की यहाँ पर ब्राइटनेस है थर्टीन ओलेड के अंदर। और इनमें जो है hundred percent D C I P three colour gamut वाली डिस्प्ले लगी है, तो कलर एक्यूरेसी के मामले में ये आपको बेस्ट एक्सपीरियंस देगी। यहाँ पे आपको हंड्रेड परसेंट जो है एक्यूरेट कलर ये दिखाएगी ये डिस्प्ले। अगर आप इसमें मीडिया वगैरह कंज्यूम करते हो या मूवी वगैरह देखते हो तो काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस आपको इनमें रहने वाला है। ऑफिस वगैरह है, विंडो है इनके साथ प्री इंस्टॉल। के फिफ्टी की अगर बात करें तो इसमें ऑफिस आपको जो है ट्वेंटी नाइनटीन वाला लाइफ टाइम वर्जन के साथ मिल जाएगा। तो इन दोनों लैपटॉप को आप देख सकते हो, डिटेल आपको डिस्प्ले में मेंशन हो रही है, तो जो भी आपको पसंद आए। थर्टीन आपका जो है थर्टीन इंच का है और के फिफ्टी आपको जो है फिफ्टीन इंच का है। अगर आपको कॉम्पैक्ट लैपटॉप चाहिए, छोटा लैपटॉप चाहिए, हल्का चाहिए, तो आप थर्टीन ओलेड की तरफ जा सकते हो। ये लैपटॉप भी बेस्ट है। इसमें आपको एटीन our का जो है बैटरी बैकअप मिल जाता है। साथ में इसमें फेस लॉगिन का भी ऑप्शन है, यानी फेस आईडी के साथ आप इसमें लॉगिन कर सकते हो। वाईफाई सिक्स है, ब्लूटूथ फाइव है, ये सारी चीज़ें इसको मिल जाती है, तो आप इसको भी कंसिडर कर सकते हो। तो अब बात करते हैं लेनोवो के लैपटॉप की। तो लेनोवो में अगर आपको कोई लैपटॉप लेना है तो यहाँ पर मैं आपको दो लैपटॉप सजेस्ट कर लेता हूँ। सबसे पहला लैपटॉप है वो है IdeaPad Gaming three आई और सेकंड लैपटॉप है Lenovo Legion five. तो दोनों ही gaming laptop है। आपको अगर गेमिंग पर्पज़ के लिए बाय करना है तो ये लैपटॉप आप बाय कर सकते हो। IdeaPad Gaming three की बात करें तो इसमें आपको आई फाइव इलेवन जनरेशन वाला प्रोसेसर मिल जाएगा और इसमें आपको चार जी बी का ग्राफिक कार्ड भी मिल जाएगा और इसकी जो डिस्प्ले है वो full H D display one twenty hertz की यहाँ पर डिस्प्ले मिल जाएगी। दो सौ पचास निट्स की यहाँ पे ब्राइटनेस है और एंटी ग्लेयर ये डिस्प्ले आपको मिल जाती है। तो ओवरऑल ये भी गेमिंग के लिए है, आप गेमिंग के पर्पज़ के लिए से बाय कर सकते हो। लीजन फाइव की अगर बात करें तो इसमें आपको राइजन का प्रोसेसर मिलेगा। आप इंटेल में भी जा सकते हो, वो हो सकता है थोड़ा महंगा मिले, पर राइजन वाला आपको चौवन हज़ार नौ सौ निन्यानवे का मिल जाएगा। राइजन फाइव है फोर्थ जनरेशन वाला, ये जो प्रोसेसर है ये सिक्स कोर का प्रोसेसर है। इसमें भी आपको वही सेम है सब कुछ, फुल एच डी डिस्प्ले है, वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ की रिफ्रेश रेट है, आपको चार जी बी का ग्राफिक कार्ड मिल जाता है। इसके स्पीकर थोड़ा अच्छे हैं और इसमें आपको डॉल्बी ऑडियो का सपोर्ट मिल जाता है। इसका जो कूलिंग सिस्टम है वो थोड़ा ज़्यादा अच्छा है। लीजन की अगर बात करें तो लीजन सीरीज़ इनकी सबसे पॉपुलर सीरीज़ है गेमिंग में। इसमें आपको डेढ़ दो लाख तक के भी वेरिएंट इसके मिल जाते हैं। तो अब बात कर लेते हैं एसर के लैपटॉप की। अगर आपको एसर में कोई लैपटॉप बाय करना है तो यहाँ पर मैं आपको तीन लैपटॉप सजेस्ट करने वाला हूँ। सबसे पहला जो लैपटॉप है एसर एस्पायर सेवन आप बाय कर सकते हो। दूसरा लैपटॉप है आप एसर का नाइट्रो फाइव बाई कर सकते हो, या फिर आप बाई कर सकते हो एसर का एस्पायर थ्री। तो तीनों लैपटॉप में क्या डिफरेंस है फटाफट से आपको बता देता हूँ। एसर एस्पायर सेवन में आपको दो वेरिएंट मिल जाते हैं, राइजन के अंदर भी मिल जाएगा और इंटेल के अंदर भी मिल जाएगा। मैं आपको प्रेफर करूँगा इंटेल वाला आप लो, क्योंकि इंटेल में आपको आई फाइव ट्वेल्व जनरेशन वाला प्रोसेसर मिल रहा है जो कि आपको बारह कोर वाला प्रोसेसर है, तो ये ज़्यादा बेस्ट है, आप बाई कर सकते हो। इसमें आपको चार जी बी का एनवीडिया का G T X sixteen fifty graphic card भी मिल जाएगा, फुल एच डी डिस्प्ले है, बैकलाइट कीबोर्ड है, सेवन ट्वेंटी का यहाँ पर कैमरा है। तो ओवरऑल ये लैपटॉप आप बाई कर सकते हो। ये भी गेमिंग पर्पज़ के लिए लैपटॉप है और इसकी जो कूलिंग वगैरह सिस्टम है काफ़ी बेस्ट है। इसके अंदर फिफ्टीन पॉइंट सिक्स इंच का जो है ये जो लैपटॉप है और टू पॉइंट वन के जी का इसका टोटल वेट है। इसके जो प्राइस है वो है चौवन हज़ार नौ सौ चालीस रुपये का। बात करें अगर इसकी नाइट्रो फाइव की तो ये भी गेमिंग पर्पज़ के लिए आप बाई कर सकते हो। इसमें आपको राइजन फाइव मिलेगा फोर्थ जनरेशन वाला, ये साठ हज़ार के आसपास है, तो आप चाहो तो उसको बाई कर सकते हो। नाइट्रो फाइव में आपको सिक्स कोर वाला प्रोसेसर मिल रहा है और F H D display है, मल्टी जेस्टर है, विंडो इलेवन है, चार जी बी का यहाँ पर भी आपको ग्राफिक कार्ड इसमें भी मिल जाएगा। तो ये आप देख सकते हो दोनों में प्राइस का काफ़ी डिफरेंस है। तो नाइट्रो फाइव से बेस्ट आपको एस्पायर सेवन आप ले सकते हो। बाकी आप रिव्यू वगैरह देखो, जो आपको बेस्ट लगे वो आप बाय कर सकते हो। एस्पायर थ्री की अगर बात करें तो ये इंटेल बेस है और इसे आप एज अ प्रोडक्टिविटी के लिए ले सकते हो। इसमें आपको ग्राफिक कार्ड तो नहीं मिलेगा। आई फाइव इलेवन जनरेशन है, ऑफिस है, विंडो है और सोलह जी बी के इसमें रैम है और पाँच सौ बारह जी बी के एस एस डी है। फिफ्टीन पॉइंट सिक्स इंच की डिस्प्ले के साथ वन पॉइंट सेवन के जी जो है इसका वेट है, तो आप इसको बाई कर सकते हो। फोर कोर ट्वेल्व थ्रेड वाला जो इसमें प्रोसेसर है, तो आप इसको भी लेना चाहो तो ले सकते हो। ये सस्ता है काफ़ी, इक्यावन हज़ार नौ सौ नब्बे का। तो स्टूडेंट पर्पज़ के लिए, पर्सनल यूज़ के लिए आप इसको ले सकते हो। तो बात कर लेते हैं एम एस आई के लैपटॉप की। अगर आपको एम एस आई में कोई लैपटॉप बाय करने की सोच रहे हो तो यहाँ पर मैं आपको दो लैपटॉप सजेस्ट करूँगा। सबसे पहला है मॉडर्न फिफ्टीन और सेकंड लैपटॉप है M S I gaming G F sixty three. बात करते हैं मॉडर्न फिफ्टीन की, तो मॉडर्न फिफ्टीन आप बाय कर सकते हो चौवन हज़ार नौ सौ नब्बे का। इसमें प्रोसेसर लगा हुआ है राइजन सेवन फिफ्थ जनरेशन वाला, एट कोर सिक्सटीन थ्रेड वाला ये प्रोसेसर है, तो काफ़ी अच्छा प्रोसेसर है।
आप बिजनेस वर्क के लिए इसको ले सकते हो, ऑफिस टास्क के लिए ले सकते हो, स्टूडेंट हो आप इसको बाय कर सकते हो। यहाँ पर आपको जो है विंडो इलेवन मिल जाएगी, वन पॉइंट सिक्स के जी का इसका वेट है, वाईफाई सिक्स है, ब्लूटूथ फाइव पॉइंट वन है, बैकलिट कीबोर्ड मिल जाता है, फुल एच डी डिस्प्ले है, ए एम डी का यहाँ पर जो है रेडियन ग्राफिक कार्ड भी मिल जाता है। तो ओवरऑल ये जो है आपको काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस देगा, नॉर्मल टास्क इससे आप आसानी से कर सकते हो। दूसरा जो लैपटॉप है M S I gaming G F sixty three, इसे आप बाई कर सकते हो छप्पन हज़ार नौ सौ नब्बे का। इसमें आप गेमिंग वगैरह कर सकते हो, जैसे नाम से आपको समझ में आ रहा है गेमिंग है। इसमें आपको आई फाइव इलेवन जनरेशन का प्रोसेसर मिलेगा, जिसमें आपको आठ जी बी और पाँच सौ बारह जी बी की एस एस डी मिल जाएगी। छः कोर ट्वेल्व थ्रेड का ये प्रोसेसर है और इसमें आपको जो है चार जी बी का ग्राफिक कार्ड भी मिल जाएगा। वन पॉइंट एट के जी इसका टोटल वेट है। तो तो गेमिंग के लिए अगर आपको बाय करना है तो इसको आप बाय कर सकते हो। तो चलिए अब बात कर लेते हैं एच पी के लैपटॉप की। तो एच पी में हमारे पास दो लैपटॉप हैं, एक है गेमिंग लैपटॉप और एक है प्रोडक्टिविटी के लिए। तो गेमिंग के लिए आप बाई कर सकते हो एच पी पवेलियन, जो कि आपको चौवन हज़ार नौ सौ चालीस का मिलेगा अगर आप ख़रीदते हो राइजन वाला। अगर आप इंटेल की तरफ जाते हो तो इंटेल वाला आपको साठ हज़ार के करीब मिलेगा, बट मैं आपको जो है राइजन वाला प्रेफर करूँगा, क्योंकि अगर आप इंटेल वाला बाई करते हो तो आई फाइव टेन जनरेशन मिलेगा। वो जो प्रोसेसर है वो चार कोर वाला है, और अगर आप राइजन वाला बाई करते हो तो सिक्स कोर वाला आपको प्रोसेसर मिल जाएगा। राइजन के साथ आप जाओगे तो राइजन फाइव मिलेगा फिफ्थ जनरेशन का, एट जी बी मिलेगा, पाँच सौ बारह जी बी मिलेगा, चार जी बी का ग्राफिक कार्ड मिलेगा। बात करें इसकी डिस्प्ले की तो वन फोर्टी फोर हर्ट्ज़ की डिस्प्ले है, एंटी ग्लेयर डिस्प्ले है, बैकलाइट कीबोर्ड है। तो ओवरऑल ये गेमिंग के लिए ये एच पी में इस रेंज में यही लैपटॉप है। सेकंड जो लैपटॉप है वो है वर्किंग प्रोफेशनल के लिए। तो अगर आपको प्रोडक्टिविटी के लिए लैपटॉप लेना तो आप ले सकते हो एच पी फिफ्टीन एस। इसमें आपको जो आई फाइव ट्वेल्व जनरेशन वाला प्रोसेसर मिलेगा, जो कि आपको बारह कोर वाला प्रोसेसर है, और साथ में आपको आठ जी बी रैम, पाँच सौ बारह जी बी की एस एस डी, विंडो मिल जाएगी आपको इलेवन, इंटेल का आयरिस ग्राफिक कार्ड है, फुल एच डी डिस्प्ले है, दो सौ पचास निट्स की ब्राइटनेस है, सेवन आवर का बैटरी बैकअप है, एलेक्सा इनबिल्ड है और बैकलाइट कीबोर्ड है। तो बात करें अगर इसकी प्राइस की तो ये मिलता है आपको छप्पन हज़ार नौ सौ नब्बे का। इसमें राइजन का भी ऑप्शन है, अगर आप राइजन में जाओगे तो चौवन हज़ार के आसपास का आपको मिल जाएगा। इसकी अगर मैं बात करूँ तो इसमें आपको प्रेफर करूँगा इंटेल वाला ही लो आप, भले ही दो हज़ार रुपये ज़्यादा है, बट इंटेल वाला लोगे तो आपको ट्वेल्व जनरेशन वाला प्रोसेसर मिल जाएगा। तो बाकी आपको पता है एच पी ब्रांड है, तो अगर आपको एच पी की तरफ जाना तो ये दो लैपटॉप थे जो साठ हज़ार के अंडर में आपको मिल रहे हैं। एक लैपटॉप और आपको बता देता हूँ मैं, ये मैंने लिस्ट में नहीं डाला बट आपको बता देता हूँ कि एक लैपटॉप और भी आता है जो कि है एच पी विक्टस का। तो विक्टस अगर आप लोगे तो इकसठ हज़ार के आसपास आएगा, इकसठ हज़ार चार सौ नब्बे के आसपास। तो उसको भी आप देख सकते हो, अगर ऑफ़र वगैरह लगाओगे तो शायद आपको साठ हज़ार के अंदर भी मिल जाए। तो वो भी लैपटॉप काफ़ी अच्छा है, उसमें भी डिज़ाइन मॉडल काफ़ी सही लगा मुझे, तो आपको देखना है तो वो जाके भी देख सकते हो। तो लास्ट जो हमारी कंपनी है वो है डेल। तो डेल में हमारे पास ज़्यादा कोई ऑप्शन नहीं है, जैसे हमारे पास एच पी में था। एच पी में तो हमें कम से कम गेमिंग के लैपटॉप मिल भी जाते हैं, बट डेल के अंदर तो कुछ भी नहीं है।
डेल में हमारे पास सिर्फ दो लैपटॉप है जो आप ले सकते हो। पहला है वॉस्ट्रो चौंतीस सौ, आप ले सकते हो, ये मिलेगा आपको सत्तावन हज़ार नब्बे रुपये का। इसमें आपको मिलता है आई फाइव इलेवन जनरेशन, आठ जी बी रैम, पाँच सौ बारह जी बी की S S D, window ten, और इसका जो टोटल वेट है वन पॉइंट एट के जी है। इसमें आपको ग्राफिक कार्ड भी मिल जाएगा दो जी बी का, जो कि है जी फोर्स का एम एक्स थ्री थर्टी। तो आप इसको बाई कर सकते हो। चार कोर वाला इसमें प्रोसेसर है, full H D display, anti glare display. तो अगर आप डेल के शौकीन हो तो आप इसको ले सकते हो। काफ़ी महंगा है, इसमें कुछ भी नहीं मिल रहा आपको, बट फिर भी मैंने लिस्ट में डाला क्योंकि कई सारे लोग होते हैं कि एच पी डेल को ज़्यादा जानते हैं, तो ये भी आपको लेना है तो ले सकते हो। सेकंड जो लैपटॉप है डेल वोस्ट्रो पैंतीस दस, तो इसे आप बाई कर सकते हो। इसका लिंक मैं आपको दे दूंगा। ये जो मॉडल मुझे मिला है ये मिला है मुझे इनकी वेबसाइट पे, फ्लिपकार्ट और अमेज़ोन पे ये कुछ अलग कॉन्फ़िगरेशन के साथ आ रहा है और थोड़ा महंगा भी है, तो वहाँ पर ये मिल जाए आपको अट्ठावन हज़ार नौ सौ नब्बे का। तो इन सभी कंपनी के अलावा भी हमारे पास कुछ और भी कंपनी है जो हमने यहाँ पे लैपटॉप को लिस्ट नहीं किया। मैंने मैं आपको बता देता हूँ, आप जाके देख सकते हो। बिजनेस प्रोडक्टिविटी के लिए, स्टूडेंट के लिए या पर्सनल यूज़ के लिए आप उनके लैपटॉप ले सकते हो। एम आई के अंदर जा सकते हो आप, रियलमी के अंदर जा सकते हो या ऑनर के अंदर जा सकते हो। पचास साठ हज़ार में काफ़ी अच्छे लैपटॉप मिलते हैं। उनमें आपको जो है गेमिंग के लैपटॉप नहीं मिलते, प्रोडक्टिविटी के लिए ही लैपटॉप मिलते हैं। अच्छी डिस्प्ले मिल जाएगी, टू के डिस्प्ले मिल जाएगी, तो इस टाइप के वहाँ पे कॉन्फ़िगरेशन मिल जाएगी और प्रोसेसर भी आपको आई फाइव से ऊपर ही मिल जाएगा। तो आप जाओ तो देख सकते हो, लिंक मैं दे दूँगा। तो बात कर लेते हैं फाइनल कंक्लूजन की। तो यहाँ पर मैं आपको कुछ लैपटॉप सजेस्ट कर देता हूँ अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से कि वो कौन से लैपटॉप है जो आपको बाय करने चाहिए। तो आज मैंने आपको काफ़ी सारे लैपटॉप बता दिए, तो किसी को कन्फ्यूज़न ना हो उसके लिए यहाँ पर मैं एक लिस्ट आपको दे देता हूँ, आपको डिस्प्ले में मेंशन हो जाएगी कौन कौन से वो लैपटॉप हैं जो आप प्रेफर कर सकते हो अकॉर्डिंग टू my experience. बाकी आप जो देख लेना, जो भी आपको बेस्ट लगे वो आप बाय कर सकते हो। तो अगर आपको गेमिंग के लिए बाय करना है तो सबसे पहले नंबर पर मैंने रखा है एस्पायर सेवन, दूसरे नंबर पर रखा है लीजन फाइव, तीसरे नंबर पर रखा है आसूस का टफ एफ फिफ्टीन, चौथे नंबर पर रखा है एच पी का पवेलियन एंड फिफ्थ नंबर पर हमने रखा है एम एस आई का जी एफ सिक्सटी थ्री। ठीक है, तो ये आप अपने अकॉर्डिंग लिस्ट बना सकते हो। सारे अच्छे लैपटॉप है। पहले नंबर का और दूसरे नंबर का लैपटॉप थोड़ा ज़्यादा बेस्ट है क्योंकि पहले नंबर पे जो लैपटॉप है उसमें आपको ट्वेल्व जनरेशन का प्रोसेसर मिलता है और सेकंड जो लीजन है उसमें भी आपको सिक्स कोर वाला प्रोसेसर मिलता है। तो प्रोसेसर के अकॉर्डिंग जो है मैंने यहाँ पर कुछ चीज़ें ऊपर नीचे करी है, तो आप अपने अकॉर्डिंग भी लिस्ट बना सकते हो। बिजनेस एंड प्रोडक्टिविटी के लिए आपको बाय करना है तो यहाँ पर मैंने सबसे पहले नंबर पर रखा है एच पी का, दूसरे नंबर पर रखा है M S I modern fifteen. ये दोनों लैपटॉप काफ़ी बेस्ट है, इन दोनों में से आप कोई भी परचेज़ कर सकते हो। तीसरे नंबर पर मैंने रखा है आसूस का VivoBook K fifteen OLED. तो अगर आपको मीडिया वगैरह कंज्यूम करना है, मूवी वगैरह देखना है तो ये लैपटॉप आप ले सकते हो। इसकी ओलेड डिस्प्ले काफ़ी अच्छा आपको एक्सपीरियंस देगी अगर आप इस पर वीडियो वगैरह मूवी वगैरह प्ले करते हो। एंड फिफ्थ नंबर पर हमने रखा है डेल का वॉस्ट्रो पैंतीस दस, तो इसको आप बाय कर सकते हो। बहुत महंगा लैपटॉप है इसलिए इसको मैंने पाँचवें नंबर पर रखा है, आप इसको चाहो तो चौथे नंबर पर भी रख सकते हो। तो ये थे हमारे सजेशन, जो आप चाहो तो इनमें से कोई भी बाय कर सकते हो। लिंक आपको सारे मिल जाएंगे, ऑफर भी है अभी, आप देख लेना ऑफर वगैरह चल रहे हैं तो किस लैपटॉप में क्या ऑफर है। आपके डाउट तो क्लियर हो गए होंगे कि कौन सी कंपनी का तो कौन सा लैपटॉप है। आपको जो है रिसर्च नहीं करनी पड़ेगी, सारे लैपटॉप हमने रिसर्च करके यहाँ पर डाल दिए। आप इनमें से कोई भी देखो जो आपको बेस्ट लग रहा है, इंडिविजुअली उसका रिव्यू आप देखो किसी चैनल पे जाके और फिर जाके उसको फाइनल करो। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को आप सपोर्ट कर सकते हो, लाइक कर सकते हो, कमेंट कर सकते हो। ये सारी चीज़ें कॉमन है तो आप जानते हो। अगर आपको चैनल हमारी मेहनत लग रही है, आपको लग रहा है कि हम आपको इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं काफ़ी रिसर्च करके, तो ये सारी चीज़ें आपके ऊपर छोड़ दी मैंने। लास्ट टाइम भी मैंने कहा था कि आपको अगर अच्छी लग रही है इन्फॉर्मेशन तो आप चैनल को सपोर्ट कर सकते हो। तो मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।